हेलो गाइस, KPC geographic channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज हम लोग दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के बारे में अध्ययन करते हैं। सबसे पहले हम लोग दक्षिण अमेरिका के प्रमुख खाड़ी, प्रायद्वीप व जलसंधियाँ के बारे में जानेंगे। आइए देखते हैं, जिसमें सबसे पहले हम लोग देखेंगे ग्वायाकिल की खाड़ी। ग्वायाकिल की खाड़ी दक्षिण अमेरिका में इक्वाडोर के पश्चिम प्रशांत महासागर में अवस्थित है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे नेक्स्ट है पेनास की खाड़ी। पेनास की खाड़ी दक्षिणी चिली प्रशांत महासागर में अवस्थित है। नेक्स्ट है सैन जॉर्ज की खाड़ी। सैन जॉर्ज की खाड़ी अर्जेंटीना के पूर्व और अटलांटिक महासागर में अवस्थित है। नेक्स्ट है सैन मेटियास की खाड़ी। सैन मेटियास की खाड़ी वाल्डेज प्रायद्वीप के उत्तर में अटलांटिक महासागर में अवस्थित है। नेक्स्ट है ताई ताओ प्रायद्वीप। आइए देखते हैं ताई ताओ प्रायद्वीप कहाँ स्थित है। ताई ताओ प्रायद्वीप पेनास की खाड़ी एवं प्रशांत महासागर से घिरा हुआ दक्षिणी चिली में अवस्थित है। आगे देखेंगे वाल्डेज प्रायद्वीप। वाल्डेज प्रायद्वीप अर्जेंटीना का एक प्रायद्वीप जो उत्तर में सैन माटियास खाड़ी एवं पश्चिम में सैन जोस तथा दक्षिण में न्यू खाड़ी एवं अटलांटिक महासागर से घिरा है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे मैगलेन जलसंधि। मैगलेन जलसंधि दक्षिण अमेरिका के दक्षिण भागों को टेरा डेल फ्यूगो से अलग करता है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे ड्रेक पैसेज। ड्रेक पैसेज एक जलसंधि जो दक्षिण अमेरिका एवं अंटार्कटिका को अलग करता है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे बरमूडा त्रिकोण का रहस्य। आइए जानते हैं बरमूडा त्रिकोण का रहस्य। बरमूडा त्रिकोण के बारे में इसकी खोज 1503 में जुआन बरमुडेज द्वारा की गई थी। उन्हीं के नाम पर इसका नामकरण किया गया है।
सोलह में यह ब्रिटेन के अधीन हो गया। यहाँ पर निग्रो जनजाति पाई जाती है। बरमूडा त्रिकोण जो दक्षिण में मियामी, दक्षिण में मियामी, फ्लोरिडा, प्यूर्टो रिको तथा उत्तर में बरमूडा तक फैला हुआ है। बरमूडा क्षेत्र 25 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश व 55 डिग्री से 85 डिग्री पश्चिमी देशांतर के बीच अवस्थित है। बरमूडा त्रिकोण एक ऐसा ब्लैक होल है जिसकी चुंबकीय शक्ति से बचकर निकलना बहुत मुश्किल है। बरमूडा त्रिकोण को शैतानी त्रिकोण भी कहा जाता है। सबसे पहले इसका समाचार आया कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद जब एक जहाज़ अचानक इसी क्षेत्र में विलुप्त हो गया। बरमूडा त्रिकोण का पूरा क्षेत्र उत्तर पश्चिम अटलांटिक महासागर में अवस्थित है। इसका एक कोना फ्लोरिडा से, दूसरा बरमूडा से, तीसरा कोना पोर्टो रिको से जुड़ता है। इसकी सीमाएँ बहामास और कैरेबियाई सागर के पास है। इस प्रकार आगे हम लोग देखेंगे कि अटलांटिक महासागर के इस क्षेत्र में जब भी कोई जहाज़ वायुयान पहुँचता है तो उसके रडार, रेडियो, वायरलेस व कंपास यंत्र ठीक से काम नहीं करते, जिसके कारण जहाज़ दिशाहीन हो जाते हैं। जानते हैं वेस्ट इंडीज का इतिहास। वेस्ट इंडीज उत्तरी अमेरिका व दक्षिणी अमेरिका के मध्य कैरेबियन द्वीप समूह है, जिसे वेस्ट इंडिया नाम दिया गया है। माना जाता है कि भारतीय यहाँ के पहले निवासी थे। चौदह सौ बानवे में क्रिस्टोफर कोलंबस ने यहाँ यात्रा की थी। कोलंबस पहले यूरोपीय थे जो इन द्वीप समूहों पर आए थे। कैरिबियन द्वीप के नए द्वीप बहामास में आते ही कोलंबस ने इसका नाम इंडीज रखा, क्योंकि उन्हें लगा कि वे एशिया पहुँच गए हैं। इस प्रकार इन द्वीप समूहों का नाम वेस्ट इंडीज पड़ा। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इन द्वीप समूहों को कैरिबियन द्वीप समूह कहा जाने लगा।